हाई गाईस वेलकम बेक टू मोटो राइडर दोस्तों आप लोग काफी समय से बजाज और ट्राइम की पार्टनर्शिप में त्यार होने वाली एक रेट टू स्केमला बाइक का वेट कर रहे थे तो फाइनली बजाज की तरफ से काफी अच्छी निउस निकल कर आ रही है कि बजाज अपनी फर्स रेट टू स्केमला बाइक को इस साल इंडियन टू विलर मार्केट में हैंडे 10-10% कन्फर्म लाँच करने वाली है और इस निउस का कन्फर्मेशन खुद बजाज की CEO राजी बजाज ने एक इंटर्व्यू में किया है तो आज ही वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बाइक कर लूँक कैसा होगा और ये बाइक कब आओ कितनी प्राइस में लॉंच होने वाली है जो कि देखने में बहुत ज़्यादा अट्रेक्टिंग लगता है ये बाइक देखने में बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगने वाली है क्योंकि बाइक में बहुत अच्छे मटेरियल कर यूज किया गया है अगर हम इस bike की headlight की बात करें तो इस bike के front में आपको round shape की LED headlight देखने को मिल जाएगी जो कि देखने में भी बहुत अच्छी लगती है अगर हम इस bike indicator की बात करें तो indicator भी आपको LED में provide किया जाएगा जो कि इस bike look को और भी जैदा enhance करता है अगर हम इस bike के rear section की बात करें तो rear में आपको premium look वाली LED tell light देखने को मिल जाएगी इस bike की जो सबसे खास बात है वो है bike का mirror इस bike का mirror handle bar पर दिया गया है जो कि देखने में बहुती जैदा premium लगता है जो कि इस bike look को और भी जैदा enhance करता है अगर हम इस bike के engine के बात करें तो इस bike में आपको 350cc का 4-stroke 4-wall liquid cool वाला engine देखने को मिलेगा जो कि काफी powerful होने वाला है इस bike में आपको 6-speed manual transmission gearbox का setup भी देखने को मिलेगा और साथी साथी इस bike में आपको dual channel abias भी देखने को मिल जाएगा जो कि आज की समय में safety के लिए काफी जरूरी है अगर हम इस bike की seat के बारे में बात करें तो इस bike में आपको काफी comfortable seat देखने को मिल जाएगा जिसमें आपको काफी smart feature देखने को मिल जाएगे अगर हम इस bike की launching और pricing के बारे में बात करें तो इस bike की जो price है न वो आपको Indian two wheeler market में 2,44,000 रुपय की एक शुरूर प्राइस में और अगर हम इस bike की launch date की बात करें तो ये bike आपको जोन से जुलाई के मैने में launch हो सकती है आपको ये वीडियो कैसी लगी comment section पर जरूर बताईएगा